बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम friend, welcome to my channel K B food. तो आज मैं आपको कढ़ी बनाना बताऊंगी और कढ़ी भी मैं आपको मठे की बनाना बताऊंगी, मठे से कैसे कढ़ी बनती है। तो चलें मैं बता दूं कि इसमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। तीन किलो ये मठा है और ये देखें इस तरह मैंने थोड़ा सा फ्रीज़र में रख दिया था, नीचे बैठा हुआ है, ऊपर पानी है। तो ये तीन किलो मठा लिया है मैंने, ये आधा किलो दही है, ये मसाले लिए हैं मैंने, वन टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून मैंने ये क्रश चिली ली है, वन टीस्पून मैंने धनिया लिया पिसा हुआ और वन टीस्पून मैंने नमक लिया है। ये बेसन है जो खाना पकाने का चम्मच होता है, ये दो बेसन के मैंने लिए हैं वो चम्मच। तो ये बेसन डालेंगे कढ़ी में। ये एक इतना बड़ा मैंने प्याज लिया है और छः से सात जवे लहसुन के और एक छोटा सा टुकड़ा यानी वन टीस्पून के करीब मैंने इसमें अदरक लिया और वन टीस्पून लहसुन पिसा हुआ। तो ये सब मैंने एक साथ पीस लिया। हरी मिर्च है, ये पानी डाल के मैंने पीसी है, ये आठ से दस हरी मिर्चें थी जिन्हें मैंने पीस लिया है। और हरी मिर्च मैं ज़्यादा डाल रही हूँ कढ़ी में और क्रश चिली डाल रही हूँ, पिसी हुई लाल मिर्च नहीं डाल रही।
तो ये है पकौड़ों के लिए मैंने आधा किलो बेसन लिया है और ये वन टेबल स्पून मैंने हरी मिर्च का पेस्ट भी इसी में शामिल कर दिया है। और ये प्याज हैं जो चार प्याज लिए ना इतने बड़े बड़े, इसको मैंने इस तरह कट कर लिया है। और ये प्याज हम तड़के में लगाएंगे, एक प्याज, और ये दो प्याज भी हम पकौड़ों में ही डालेंगे जो मैंने अभी काटे नहीं है। ये कुछ मसाले हैं, हाफ़ टी स्पून वाइट ज़ीरा है सफ़ेद, वन टेबल स्पून कुटा हुआ धनिया, वन टीस्पून नमक लिया है मैंने और हाफ़ टी स्पून क्रश चिली और हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर लिया है। ये पकौड़ों का मसाला है। और ये वन टेबल स्पून अनारदाना जो मैंने कूट लिया है। और ये मठा है। चलें अब मठे को हम सारे मसाले शामिल करके तो मैं इसे जूसर ब्लेंडर में ब्लेंड करूँगी। आप इसे मधानी से भी कर सकते हैं, ये आपकी मर्ज़ी पर है। और क्योंकि मठा खट्टा होता है इसलिए मैं इसमें दही भी शामिल करूँगी। तो बस अब इसे हम ब्लेंड करते हैं, तो फिर मिलती हूँ मैं आपसे।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये मैंने ब्लेंडर में पीस लिया है सब चीज़ें, ये मठा, दही, मिर्च मसाला, वो लहसुन अदरक का जो मैंने प्याज के साथ पेस्ट बनाया था वो, और हरी मिर्चों का पेस्ट, सब डाल के मैंने ब्लेंडर में इसे अच्छे से देखें किस तरह पीस लिया है, कितना ज़बरदस्त सा पीस गया है ये। तो बस अब हम इसे तकरीबन डेढ़ दो घंटे पकाएंगे। पानी और मठे का आपने देखा था कितना ज़्यादा था ना, तो ये वही पानी है। अभी मैं इसमें दो तीन गिलास और पानी डालूंगी। तो ये तो पकने के लिए हम रख देते हैं, दो तीन गिलास और पानी के डालूंगी मैं इसमें। तो फिर मिलती हूँ आपको जब ये अच्छे से पक जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कढ़ी को चालीस मिनट हो गए पकते हुए। तो ये देखें यहाँ थी यहाँ तक आ गई, तो अभी और पकेगी एक घंटा।
और इसमें हम थोड़े से ना, अगर आपको पसंद है तो डालें, मुझे बहुत पसंद है कड़ी पत्ता। तो ये कड़ी पत्ता मैं ऑयल में फ्राई करके तो रख देती हूँ। तो ये देखें थोड़ा सा कड़ी पत्ता इसमें डाला, थोड़ा सा तड़के में डालेंगे। अब हम इसे और पकाएंगे। अच्छा, ढकना मत ढकिएगा इसका, वरना ये बॉयल होके सारी बाहर आ जाएगी। अभी हम पकौड़ों का बैटर बना लेते हैं। तो चलें पकौड़ों का बैटर बनाने चलते हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो कढ़ी के लिए अब हम पकौड़े तैयार करेंगे। तो पकौड़ों के लिए मैंने आपको बताया था, मैंने तीन पाव बेसन लिया, इसे मैंने दो दो खाने के चम्मच कढ़ी में डाल दिए हैं। तो पकौड़े का बैटर बनाने के लिए मैंने इसमें वन टेबल स्पून हरी मिर्च का पेस्ट डाला है। ये मैंने आपको बताया था तीन प्याज लिए थे मैंने, तीन प्याज डाल दिए। मसाला है ये मैंने बताया था कुटा धनिया one table spoon, one teaspoon मैंने इसे भी कूट लिया था सफ़ेद ज़ीरे को, वन टीस्पून मैंने क्रश चिली ली है, वन टीस्पून से थोड़ी सी कम मैंने पिसी हुई लाल मिर्च ली है और वन टीस्पून नमक, तो ये भी शामिल कर देंगे। और ये मैंने आपको बताया था वन टी वन टीस्पून मैंने अनारदाना लिया था, जो मैंने इसे भी चट्टू में कूट लिया है, तो ये भी डाल देंगे। ये हरा धनिया हाफ बंच हरे धनिया का धोकर मैंने इसे काट लिया था। तो ये अब इन सबको हम पानी से घोल लेंगे। बैटर को आप तकरीबन अच्छे से फेंटेंगे ना इस तरह से, तो अच्छी फुली फुली और नरम बनेगी आपकी आपके पकोड़े। इसे इस तरह से चमचे को इस तरह तकरीबन पाँच छः मिनट इस तरह हम इसे फेंटेंगे। पकौड़ों का बैटर हमारा तैयार हो गया है। तो बस अब मैं और पानी नहीं डालूंगी, इसको हम रखेंगे ना पंद्रह बीस मिनट, तो इस ये पानी और भी छोड़ सकता है, क्योंकि हमने इसमें नमक डाला, हरा धनिया डाला, ये सब चीज़ें, तो हो सकता है ये पतला हो जाए। अगर पतला हो जाए तो फिर आप थोड़ा सा बेसन और डाल दीजिएगा, वैसे तो कुछ नहीं होगा। बस इसे बिल्कुल सही बनाइए बैटर। देखें अब हम इसके बस पंद्रह बीस मिनट बाद इसको रेस्ट पर रखेंगे, फिर इसके पकौड़े बनाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दो घंटे हो गए इस कढ़ी को पकते हुए। एक तो हमारी गैस भी चले गई थी, दो घंटे हमने लगा के इसको पकाई है। बस हमें इतनी ही गाढ़ी कढ़ी रखनी है। देखें इसमें अभी हम पकौड़े डालेंगे तो पकौड़े भी इसको पियेंगे कढ़ी को। तो इसलिए बस कढ़ी हमारी डन हो गई है। अब हम इसको रखते हैं साइड में और अब पकौड़े बनाने की तैयारी करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो अब हम पकौड़े बनाएंगे। ये मैं मीठा सोडा डालूंगी इसमें, बस इतना सा मीठा सोडा डालने के बाद हम इसको अच्छे से इसमें मिक्स करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छा मिक्स अच्छे से करना है, एक दो मिनट कर लें। कढ़ाई में मैंने ऑयल रख दिया था, तो अब ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो गया। तो साइज़ आप खुद देख लें, आप कितने बड़े बनाना चाह रहे हैं। देखिए एक साइड से हो गए, मैंने पलट दिए। अब निकाल लीजिए, बस इतने ही गोल्डन चाहिए हमें।
कढ़ी भी हमारी गरम गरम है। सेकंड भी हमारे बन गए पकौड़े। आपने देखा था मैंने कितना सा मीठा सोडा डाला था, ज़्यादा डालेंगे तो फिर ऑयल बहुत पीते हैं। इस तरह मैं सब पकौड़े बना के फिर इसी तरह हमने बनाने हैं। फिर आपसे मिलती हूँ मैं और फिर हम इसको तड़का लगाएंगे। तो चलें अब तड़का बनाते हैं। जिस बर्तन में भी आप तड़का लगाते हैं वो ले लें। तो ये मैंने ये फ्राई पैन लिया है तड़के के लिए, ये मैंने लिया है। ये कुछ चीज़ें हैं, ये अदरक है थोड़ी सी, ये देखें इतनी सी अदरक ली है मैंने, एक टुकड़ा छोटा सा, इसको मैंने कूट लिया है चट्टू में। ये छोटे छोटे से मैंने ये लहसुन काटे, ये चार जवे लहसुन के लिए थे मैंने। और ये लाल मिर्च है चार पांच, ये ले लें। ये कड़ी पत्ता है और ये एक छोटी सी प्याज। ऑयल हमारा गर्म हो गया है तो ये हम ऑयल में डाल देंगे। ये देखिए बस इतने ही गोल्डन करने हैं हमने, क्योंकि हमने हरी मिर्चों की कड़ी बनाई है, हमने लाल मिर्चें यूज़ नहीं करी। थोड़ी सी क्रश चिल्ली डाली थी मैंने। तो ये हरी मिर्चें इस तरह से मैंने लंबाई में काट ली हैं, चार हरी मिर्चें इनको मैंने काट लिया है। फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे और बस इसको हम थोड़ा सा बस इसमें ऐसे करेंगे हरी मिर्चों को। लहसुन अदरक हमारे हो जाएं गोल्डन, तब हमें ये हरी मिर्चें डालनी है। और हरी मिर्चें हमें फ्लेम को ऑफ करके बस गर्मा गर्म ऑयल में डाल देनी है। थोड़ा सा ये मैं रखूँगी, ये ऊपर से गार्निश करेंगे। हरा धनिया ये देखिए, ये भी डाल देते हैं थोड़ा सा। तो चलें जनाब, हमारी कढ़ी डन हो गई है। तो मैं अब आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी मठे और दही की कढ़ी तैयार है। और ये मैंने लाल मिर्चों से नहीं, हरी मिर्चों की बनाई है। तो ये बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी होती है। आप भी हरी मिर्चों की कढ़ी बनाएं। थोड़ी सी मैंने क्रश चिली डाली है बस। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसे। चपाती के साथ, बॉयल चावलों के साथ खाएं। ये पराठे के साथ भी बहुत मज़े की लगती है। और अगर आपको हमारी मठा कढ़ी की रेसिपी पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल को ज़रूर प्रेस किया करें, लाइक करें, दोस्तों से शेयर करें। मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। इंशाअल्लाह नेक्स्ट रेसिपी के साथ हाजिर होंगी। अल्लाह हाफिज़।